क्या नरेंद्र मोदी देश से झूठ बोल रहे हैं? क्या देश के हालातों को बीजेपी छिपाने का काम कर रही है? आखिर क्यों फिर एक बार बीजेपी के ही सीनियर लीडर ने नरेंद्र मोदी और बीजेपी की सच्चाई सबको बता दी है? क्यों बीजेपी के नेता ही अब बोल रहे हैं कि नरेंद्र मोदी देश की जनता को धोखा दे रहे हैं? आखिर मोदी ने ऐसा क्या कर दिया है जिसके बाद बीजेपी के नेता ही उनके खिलाफ हो गए हैं? क्यों बीजेपी के नेता ये भी बोल रहे हैं कि mamata banerjee ही प्रधानमंत्री पद के लिए सही उम्मीदवार है, नरेंद्र मोदी के परिवार होकर, लेकिन तारीफें ये लोग विपक्ष की कर रहे हैं। आखिर ये कौन नेता है जो अपनी ही पार्टी के मुखिया पर निशाना साध रहे हैं और बीजेपी की सच्चाई सबको बता भी रहे हैं? तो चलिए हम आपको बताते हैं। दरअसल subramanian swamy, इन्हें कौन नहीं जानता, बीजेपी के बड़े नेताओं में से एक हैं, बीजेपी के कैबिनेट मिनिस्टर भी रहे हैं, लेकिन इन्हें नरेंद्र मोदी के काम काज कुछ खास पसंद नहीं आ रहे हैं। इसी वजह से ये लगातार उन पर निशाना साधते रहते हैं, अपनी ही सरकार की आलोचना भी करते रहते हैं। और फिर एक बार इन्होंने इसी तरह का ट्वीट कर दिया है, जिसके बाद सवाल उठने लगे हैं कि क्या subramanian swamy का झुकाव विपक्ष की तरफ होने लगा है, कि स्वामी नरेंद्र मोदी की जगह विपक्ष के साथ खड़े होने लगे हैं। subramanian swamy ने फिर एक बार ट्वीट करते हुए कहा है कि उनके हिसाब से विपक्ष की तरफ से पीएम उम्मीदवार mamata banerjee हो सकती हैं। विपक्ष में अन्य किसी के पास भाजपा को चुनौती देने का साहस नहीं है। जहां एक तरफ कोलकाता में जूनियर डॉक्टर का रेप और मर्डर के बाद भाजपा mamata banerjee को लगातार घेरने की कोशिश कर रही है, mamata banerjee पर निशाना साध रही है, लेकिन इसी बीच बीजेपी के सीनियर नेता subramanian swamy mamata banerjee की तारीफें कर रहे हैं, जिसे देखकर तो लगता है कि स्वामी अब बीजेपी से अलग चाल चलने लगे हैं। subramanian swamy कोई ऐसा मौका नहीं छोड़ते जब वो अपनी सरकार की आलोचना ना करते हों, लेकिन इस बार तो उन्होंने सिर्फ आलोचना ही नहीं की बल्कि mamata banerjee को अपना समर्थन भी दे दिया है कि वही है जो मोदी का मुकाबला कर सकती हैं। इसके अलावा भी स्वामी ने कई और ऐसे ट्वीट किए हैं जिसमें वो अपनी ही सरकार की नाकामियों को उजागर कर रहे हैं। अब स्वामी के इस ट्वीट को देखिए जिसमें वो प्रधानमंत्री पर बहुत बड़े सवाल खड़े कर रहे हैं। वो ट्वीट करते हुए एक तस्वीर को साझा करते हैं जिसमें दिखाया गया है कि कैसे नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनते ही भारत की जीडीपी गिरती ही जा रही है। वो इस तस्वीर के साथ लिखते हैं कि मोदी सरकार का जीडीपी ग्रोथ का दावा जनता के साथ धोखा है। नीचे दिए गए आंकड़े बताते हैं कि 2014 के बाद ये औसत जीडीपी ग्रोथ मुश्किल से 5% पर ईयर है और 2016 के बाद ये तो 3.7 प्रतिशत पर ईयर ही रह गई है। दोस्तों, ये बहुत गंभीर आंकड़े हैं जो स्वामी ट्वीट करते हुए बता रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जीडीपी ग्रोथ के नाम पर जनता को, देश को धोखा दे रहे हैं, जबकि सच्चाई ये है कि 2014 के बाद जीडीपी ग्रोथ सिर्फ पांच प्रतिशत थी, जबकि 2016 में ये और नीचे जा गिरी है। 2016 के बाद पांच प्रतिशत से घटकर जीडीपी ग्रोथ तीन दशमलव सात प्रतिशत पर ईयर रह गई है। जिसके बाद सवाल तो ये उठते हैं कि क्या वाकई नरेंद्र मोदी देश से झूठ बोल रहे हैं? देश की जीडीपी गिरती जा रही है, लेकिन सरकार को इसकी कोई परवाह नहीं है। वैसे ये तो हकीकत है कि बीजेपी को देश की कोई भी परवाह नहीं है। अगर होती तो आज पढ़े लिखे युवा बेरोजगार ना घूम रहे होते, लोग भूखे ना सो रहे होते, भुखमरी ना होती, लेकिन सरकार को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसी वजह से अब बीजेपी के नेता ही अपनी मुखिया के खिलाफ होने लगे हैं। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है? एक तरफ subramanian swamy mamata banerjee की तारीफें कर रहे हैं, दूसरी तरफ वो जीडीपी ग्रोथ को लेकर अपनी ही सरकार पर हमला बोल रहे हैं, प्रधानमंत्री को बोल रहे हैं कि वो देश की जनता को धोखा दे रहे हैं। आप लोगों को क्या लगता है? इस पर हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।